छत्तीसगढ़ कांग्रेस ने 31 मार्च तक 10 लाख सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा है। इसे लेकर कांग्रेस ने डिजिटल सदस्यता अभियान की शुरुआत की है। वहीं लोगों को कांग्रेस का सदस्य बनाने के लिए अपना मतदाता क्रमांक और फोटो देना जरूरी किया गया है। इसको लेकर हमारे संवाददाता, विशेष संवाददाता मोहन तिवारी ने कांग्रेस कंट्रोल रूम का जायजा लिया है।
छत्तीसगढ़ में सदस्यता अभियान तेजी पर है और परंपरागत रूप से जो मैनुअल सदस्यता अभियान होती थी आज से वो खत्म हुई है, लेकिन नए पैटर्न से अब डिजिटल सदस्यता अभियान कांग्रेस करने जा रही है, जिसकी शुरुआत आज हो चुकी है। कांग्रेस के लिए ये एक नया अनुभव है। डिजिटल सदस्य बनाने के लिए एक ऐप को लोड करना पड़ता है और उसके बाद उसकी जो प्रक्रिया है उसके तहत सदस्य बनाए जाते हैं। तो वो प्रक्रिया फिलहाल आप देख पा रहे हैं, सामने जो महामंत्री हैं, उपाध्यक्ष हैं, वो मौजूद हैं और कांग्रेस कार्यकर्ता सदस्य बन रहे हैं। किस तरीके का ये अभियान है, कितना ये डिजिटल रूप से आसान है, ये सब जानेंगे। हमारे साथ सबसे पहले ये बात करते हैं महामंत्री अमरजीत जी मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं। बताइए किस तरीके का ये अभियान है, कैसे इसमें आप लोग सदस्य बनाएंगे?
देखिए, अभी जो है वो डिजिटल हो चुका है पूरा देश और social Media का ज़माना है। तो कांग्रेस पार्टी चूंकि हर वो काम करती है जिसमें बहुत ईमानदारी और पारदर्शिता होती है, तो आदरणीय राहुल जी ने ये निर्णय लिया कि हम लोग जो है जो ईमानदार सदस्य बनते हैं, ईमानदारी से बनते हैं, उसको बनाने के लिए उन्होंने एक ऐप लॉन्च किया कांग्रेस पार्टी मेंबरशिप का। और हम लोगों ने ये निर्णय लिया कि हम लोग भारतीय जनता पार्टी की तरह मिस्ड कॉल और फर्जी मेंबर नहीं बनाएंगे। और उसके लिए हमने एक ऐप लॉन्च किया जिसके तहत जो हम लोग चीफ एनरोलर्स और एनरोलर्स बना रहे हैं वो लोग घर घर जाके फोटो खींचेंगे डिजिटली, और फोटो खींचने के बाद उनका वोटर आईडी
क्या क्या लगेगा इसमें, किस तरीके की फॉर्मेलिटी है?
कुछ नहीं, ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। प्ले स्टोर में जाके एंड्रॉयड फ़ोन में आप जाकर आप कांग्रेस पार्टी मेंबरशिप करके क्लिक करेंगे तो एक ऐप आएगा, उस ऐप को आप डाउनलोड करेंगे। उसके बाद उसमें भाषा का चयन करेंगे हिंदी, इंग्लिश, और उसके बाद आप अपना नाम और उसमें वोटर आईडी नंबर डालेंगे और अपना मोबाइल नंबर डालेंगे तो आपके मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा, उसको सत्यापित करने के बाद आप कांग्रेस पार्टी के मेंबर बन जाएंगे। उसके बाद अगर पार्टी आपको एनरोलर बनाती है तो आप आगे और सदस्य बनाने के लिए अधिकृत होंगे। इस प्रकार हम लोगों ने अभी नए तरीके से, नए ज़माने का कांग्रेस नए तरीके से सदस्यता हमने चालू की है।
तो 10 लाख सदस्य बनाने का जो लक्ष्य कांग्रेस लेके चल रही है वो आसानी से पूरा हो जाएगा 31 मार्च तक। कैमरामैन योगेश राव के साथ मोहन तिवारी, Bansal News, रायपुर।